मैं इतना लश्चन प्यास नहीं काती हूँ जी सुदोन बरी मैडम कहती हैं आईला हम प्याज नहीं खाईला अब आप इनकी ही सुन लीजिए नहीं तो आप कहेंगे मोदी जी की देश्भक्त मंत्री पर खांग्रेशी और वामी पत्रकार कर रहा है देश्द्रोही प्रहार मैं इतना लश्चन प्यास नहीं काती हूँ जी सुदोन बरी मैं ऐसे परिवाद से आती हूँ जहाँ आनियन प्यास का मतलब नहीं रखते हैं उमीद है अब आप सबको संतोस हो गया होगा इनको गर्व है कि मैडम के घर में प्याज लहसों से दूर रहा जाता है इसलिए प्याज की समस्या को समस्या नहीं मानती फिर कल इनके घर में किसी को टीवी कुपोशन है जा दमा और मलेरिया नहीं होगा तो कह देंगी हमको का लेना देना ये तेरा रोग है तुही जेल खैर ये मंत्री हैं और हम लोग आम जनता हमारी का वकत की मैडम से सवाल करें आपके सांसद संजय सिंग ने जरूर सवाल कि प्याज सडा रही है केंद्र की सरकार ने 32,000 टन प्याज सडा दिये क्योंकि देश की वित्तमंत्री प्याज खाती नहीं उनको प्याज से कोई लेना देना नहीं लेकिन वित्तमंत्री जी को मैं बताना चाहूंगा कि देश की करोणों जनता को प्याज से मतलब है वो प्या प्याज बिक रही है देश में और आप कहरें मैं प्याज नहीं खाती मैं लहसुन नहीं खाती आप होती होंगी बहुत बड़े परिवारत हैं आपको नहीं प्याज और लहसुन की जरुवत होती होगी लेकिन देश के गरीब आदमी को प्याज रोटी खाके अपना पेड भरन करोणों लोग हैं और उनकी थाली से प्याज चीनने का काम केंद्र सरकार ने किया है पत्तिस हजाद टन प्याज आप सडा सकते हैं गरीब के थाली तक नहीं पहुचा सकते यह बहुत बड़ा भोटाला है काग्जों में प्याज सडाई गई है बाजार में कमी जानबूच कर क उसकी वज़ा से जमाखुरों और कलाबाजारियों से मिलके यह दाम बढ़ा गया है आपने संजे सिंग को सुन लिया पर मैडम काहे जवाब दें जवाब आप दीजिए क्योंकि आप लहसुन प्याज खाते हैं और मंत्री मैडम मंत्री हैं वह सिर्फ वोट खाती हैं मैं इ